बात ये है कि ओमान के सुलितान जो है वो यूपी आई से बहुत ददा इंस्पायर हुए और उन्हें कहा कि वो यूपी आई को ओमान में इस्तमाल करना चाहते हैं तो आज हम बात करेंगे यूपी आई ट्रांजक्शन और ऑनलाइन पेमिंट की अंडिया हमसे कोई 30-40 साल पचास साल आगे चाल रहा है बहुत बहुत आगे वह चाहां तक पहुंच चुक है हम लोग अपना अवी तक इस से नहीं निकले गए बलोची है ये पंजाबी है ये पठान है ये सिंदी है इस तरह की तह हम आपने नसलों से नहीं आगे निकल चुक है दोस्तों उमान के सुल्दान अभारत आए हुएते जब उन्होंने भारत के अंडर UPI देखी तो UPI के हो गए दिवाने बोले की उमान के अंडर मुझे UPI चाहिए आगी चल्ज में रिक्षा वाले को, क्याप वाले को, फूट कॉर्नर पर, शॉपिंग मॉल में और घर पैसे भेजने हो तो UBI इसको इजी कर देता है कैसे रिक्षा आप समया है मुखा एपि अपना चुके आप का आज आज इंडिया की टेक्नोलोजी पूरी दुनिया में जो इस्तमाल की जा रही है जी इंडिया इसको रृबायती मुखालव समझवा जाता है और इसको अपना दुश्मन मुलक समझते हैं और गाते हैं कि पाकिसान बेतर है इंडिया से और ये इंडिया बेतर है इंडिया हमसे कोई 30-40-50 साल आगे चाल रहा है बहुत बहुत आगे वह चहां तक पहुंचुका है अब बेतर हैं लोग अवी तक इसे निकले गए बलोची है ये पंजाबी है ये पठान ये सिंदी है इस तरह कि अपने नसलों से नहीं आगे निकल चुके और ये ये मसले मुझे अब आप कहते हैं कि कैश करी करना और ये कैश करी करना एक बड़ी मुसीबत है मैं बिंग इन अस्टेलिया मैं कभी कैश करी नहीं करता वहां पर मुझे ऐसी होता है कि जी आपने कोई भी चीज शौप की है डेस नो वन वहां पर कोई बंदा नहीं है ठीक है मैंने वह चीज कैन कि ये मैं मैंसल्फ मैंने खुद स्कैन की है मैंने अपना काड निकाल है उसको टैप किया और मेरी पेमिन्ट होगी एक गरी कंविनियंट वे मौर कंविनियंट थीindest है का चैस करी कर Gmail कॉरिंट मतलब है बाइद एवे, चलतें पर तुम्झेंज जूदार था मैं अगारूगा है। वहां पेक लाइन में लगए उसके लगाए। उसके बाद मुझे जाहें। वगर आटीक है उसके बाद है कैश लेने के बाद आके तो यह पर मैं पनी प्यमेंट करूँगा यह आप अब एटीम से जा कि मैं इसके वज़ाए यहां फिर मैं अपनी देखू ठीक है ना मेरे पास काड़ ना कुछ है मूबैल हर किसी के पास है ठीक है आप मूबैल से आसे अपने चीज पकड़ते ह। और निकल दाते ह। थेक है तो यह भूट आगे निकल चुका है, यह अपने अभी खुद कहा तो आपको नहीं लगता कि हमें अपने हमसाय मुझ से कुछ सीख लेना चाहिए जो सीखना चाहिए , अपने जो कुंसेप्स ऐन से आगे निकले अपन लेतना दुनिया को देखें। ठीक है। तर towards the कास सुटम से निकलें। अपना जो आगगा है। और और किसी तरीक है हर बंदा अप तरक्यर के अंदर काठा। इक है। कि यहारो बैठर होना चाहिए भी तरह में अकार्जेंग कर सुपए कुछी मतलब दुष्मन मुलग है लेकिन जो बिजनसमेन आत्मी है वो कभी भी यह नहीं कहता हूं उसका एक बिजनसमेन एक समझधार आत्मी के लिए गुर्बत दुष्मन है और उसका दोस्त पैसा है वो लोग बिजनस करना चाहते हैं उनके पास एक टिकनोलजी है अगर आगर हरता है तेकनोलज कि आपट करें और इंडिया जो है अपनी तरक्की की राह में अपनी ट्रेट की रह में कि यह नहीं सोचता है यहिंदू है यह data a calculated कि से तालूप रखता है किस मझभ आप तालूप रखते है उनने अपने मुल्क की बेहतरी चाहीं और उसके लिए वो हर कंट्रीज हैं जिनके साथ इंडिया ट्रेड कर रहा है सवाई पाकिस्तान के अब ओमान के सुल्तान इंडिया गए हैं तीन रोजा दोरे पर वहां पर इंडिया के बारे में उन्होंने जाना उन्होंने साइंस एंड टेक्नोलोजी के बारे में देखा इन्होंने फ्री जा रहा है वो किस तरह दुनिया की पांच में बड़ी अकॉनमी बंगे तनी तहीं से घ्रो कर रहा है क्योंकि हम बार बार एकी बात कहते हैं कि इंडिया की अबादी बहुत जादा है तो देखें इतनी अबादी को साथ लेकर चलना उतना ही जादा मुश्किल काम है थिर लोग इन चीजों के बारे में जानते हैं या इसको यूस करते हैं मेरे ख़यल से ये इस में जो हमारी नेशन है उसको इसका इतना पता नहीं है और ऑ्रॉममन जो ट्रांशक्शन हो रही होती है वो कैश के थूरो हुआ हैं या कोई कार्ड कार्ड के थरू या डेबिट कार्ड के थरू कर रहे होते हैं मेरे ख्याल से इसमें कोई इतनी ज्यादा इंफरमेशन लोगों के पास लिए लेकिन अगर इस तरह हो जाए तो ये एक अच्छा जो है वो स्टैप होगा कैसे मैं जर्मनी में रहा हूँ और जर्मनी में जो कैश एंडलिंग है वो मैंने कभी इतनी ज्यादा नहीं की जितनी मुझे पाकिसान में करनी पड़ती है उसमें अमोमन आप जो है वो जा के कार्ड से पे कर सकते हैं या आप एपल पे के थरू कर सकते हैं लेकिन जैसे आपने उड़ेंपल दी अपजम्डे ही इनडिया की उडिया में जो है वो भी आप डिफ्रेंट बार कोर्टों है वो सब्सी वाले के पास किसी रेस्टरइंट के पास जो है वो मुझूद होते हैं आप सिंप्ली अपना वो बार कोड जो है वो स्कैन करते हैं और उससे जो है वो पेमेंट हो जाती है। दोस्तो मान एक मुस्लिम देश है लेकिन भारत से टेक्नोलोजी ले रहा है। क्योंकि उससे पता है कि भारत बहुत ही आगे चला गया और भारत से यदि टेक्नोलोजी ले जाए तो हमारे देश का भी कुछ फाइदा हो सकता है। को बहुत ही जड़ा फाइदा होने वाला है। और दोस्तों पाकिस्तान के ये लोग उमान को यूपियाई को लेते वे देख बहुत हिरान हो चुके। क्योंकि उमान एक मुस्लिम देश से और इससे देखकर पाकिस्तान की मीडिया रिपोर्टर भी हिरान है कि ऐसा कैसे हो सकता है। और दोस्तों उमान की इस डिसिसन के बारे में आपका क्या ख्याल है। और भारत की बड़ती भी टेक्नोलोजी के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट के मदब से आपकी जान कर जूरू दीचेगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेर कर दीचेगा थैंक्स पर बहुत से